हमारे पास यह 3 questions हैं तो एक एक करके हम करेंगे और इसमें को ज्यादा ऐसा है नहीं है जो आप लोगों को बहुत करने लाइक दें तो बहुत कुछ है बट इसमें एक की सीखने की अच्छे जरूर है किसी भी series की आपको longest शौर्ट इस पूछे तो क्या होता है इधर अच्छे जैसे मान लो कोई लाइमन सिरीज बालमाड से कोई भी सीरीज की बात करता हूं हमको भालमादी है सनो। कि बात करें है यह में दो एक स्ट्रीम के से यह और एक बहुत उपर से फ béलकुल oh होते हैं बताएं गया इनर्जी चाहिए होती है अब जैसे मौनलो हरी चाहिए चाहिए यह इंपनी चाहिए उसको इनर्जी तक पहुंचाने के लिए वह जितनी उसकी टोटल एनर्जी ओद इसका वोल्ट किसमें घ्राउंड सेट में अगर हाइड़ेन एकट्रों को ठीक इतनी ही एनर्जी दे दो इधा प्लस में कि तो वह बहार निकल जाएगा मला इंफिनिटी पे चला जाएगा उसकी टोल एनर्जी कितनी वजाएगी टोल एनर्जी जीरो यह मत सोचना है कि इंफिनिटी तक निकालने के इंफानाइट एनर्जी देनी पड़ेगी जितनी नेगेटिव टोल एनर्जी पॉसिटिव एनर्जी दे दो टोल एजी जीरो होगी तो और बाहर चला जाएगा अगर एलेक्ट्रों फर्स्ट और्विट में है तो उसको इतनी चाहिए कि एक तो बसक्त से किसमें आफ ज्यादा होगी स्लिटी गूगी कि मैं जितनी उपार से इनर्जी ज्यादा होगी है कि को Native Vienna घ्राओ घड Ugh यह मिनिमान वहलता है गाक। minimum wavelength और shortest जो दूर से कुद्रा और यह फिर पड़ोस से कुद्रा है पड़ोस से कुद्रा है तो energy क्या होगी इसमें कम होगी वेवलेंट क्या होगी ज्यादा होगी तो यह maximum wavelength यह फिर longest कि यह तो हमने बात की किसकी लाइमन सीरीज की अब बालमर सीरीज की आप खुछ सूच लो यहां अच्छे जब पड़ोस से कुद्रा है तो maximum और दूर से कुद्रा तो minimum और पड़ोसी के घर में आंग लगे तो असर मैक्सिमुम होता है और किसी दूर वाले घर में आंग लगे को लॉंगेस्ट और शॉर्टेस विवलें तो बालमर सीरीज की बात की गई है तो जब मैंने आपको बताया कि पड़ोस से कुद्रा है तो maximum यह लॉंगेस्ट होती है तो बालमर में क्या होता है second में कूद्रा है लेंडा इसको में बोलेंगे मैक्स मेक्सिमुम लोंगेस्ट के लिए किसी किसमीं कुद्र है सॉरी रेंट वक कॉंचिंट हो जाएगा आए कि कहा से कहा रहे है तुमें आ रहे है टू का स्कुर्ट मैंने क्या आ जाए गई क्या हो जाए गई अच्छे सिंप्लिफार करो क्या आएगा नौ पांच बाए ठीक है और वन बाए कि मिनिम्म क्या हो जाए गार किसी किसमें आ रहा है किसी भी इंफिनाइट से डिवाइट करोगे और जीरो हो जाता है कि अर्वाइ फूर तो क्या निकालने लॉंगेस्ट टू शॉर्टेस्ट एक काम कर इसका रेशल ले लू है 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 यह क्या आएगा यह मिनिम्म मैक्सिम्म आएगा अपार कि हम्हां को मैक्सिम वैं मिनिम्ममं चाहिए तो अगर मैक्सिम कर दो तो रहेशे ऑते चाहिए ऊच्छे ऐगा है मेक्सिमम होती हैं तो हमने यहां पर सई से स्ट निकाला था लोंगे स्यरीजर निकाली थी या सकते हैं तो एक काम करते हैं हम क्या करते वच्छे इसको ना इसी फर्मले को सिंप्लिफाय कर देते आगे आरके लिए डालके इसको रेसी प्रोकल वगरे के सॉल कर लेते मैचमेटिकली तो एच अलफा वहीं आ जाता है अब हमारा लिखना है अब लिख लो अब हमार तीसरा कोशन जो है वह थोड़ा सा ड मैक्सिमा बाइब मेनिमम निकालोगे तो नाइन बाइफाइब हुजाएगा ना इस चलो आगे बढ़ते हैं ठीक है कि अब दिखूंच यह दूसरा कोश्चन दिया है हमारा इसके दो तरीके से हो सकता है क्या कोश्चन दिया हुआ है ग्राउंड शेट में हाइड्रिजन ए अधन करता है इस एस अधन डेवल्थ पर माइनस 1.5 एलक्रोंड से माइनस 3.5 एलक्रोंड पर क्या वेवलें रिलिज होगी और जो वीकिन स्पेक्ट्रम में रखा जाएगा इसको करने के 2 तरीके मच्चा दो फॉरमले एक तो पहला वालए तरीका जो निकाला था डेल्टा लेंडा यह दूसरा इसको लामन बालमर सीरी से डी कर सकते हैं तो जैसे मालों से प्रॉमले से करना है दो निकाल लेंगे क्या अजय कोई बच्च्छ आएगा इसका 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 अजय है बताओ तो आपको निकालने को दिया है तो अगर आप इसका डिफरेंस निकाल लोगे अब देखो एक्सली क्या होता है मैंने भी आपको दाया था इसमें क्या होता है यह तो लेक्रोन मोल्ट में और यह जूल में तो इसका एक जुगार्ड फॉर्मुला भी दे रहा हूं मैं आपको इसका जुगार्ड फॉर्मुला भी है लिख लोच्छे मैंने यहाद काफी काम आता है कि यहाँ डेल्टा ही डार्कली एलेक्ट्रोन वोल्ट में है करना सीधा पुट करना कोई फॉर्मुला नहीं लगाना कुछ नहीं लगाना जैसे अब यह कोश्चन हुआ एनर्जी डिफ्रेंस कितना है बताना अच्छे सब्सक्राइब लेक्ट्रोन वोल्ट में निकाल नहीं है क्या रेलीज होगी लेक्ट्रोन ट्रांजिशन कर रहे हैं यहां से हैं इस इनर्जी से इस इनर्जी में तो यह वैल्यू यहां पूट कर दो सब्सक्राइब लेंडा इसको नीचे लियाओ लेंडा कितना आ जाएगा सब्सक्राइब हमने आपको लास्ट टाइम कर रहा है हमने आपको बताया था ना कि कुछन में यहां से जम ना कर रहा है तो जो एनर्जी दिफिरेंस होता है वह राइशन के बराबर होता है यह अब आपको पताया था यह कोशन में हो क्या रहा है कौन से और बेट में अशन कर रहा है और ली स्कूलिश को देखके यह सेकंड और्बिट के एनर्जी होती है तो एनर्जी की वैल्यूस देख कि मुझे समझ में आ रहा है कि थर्ट से से सेकंड में जम कर रहा है बिसिकली यह एच एलफा वालमर यह बच्चों जो भी भी कोशन कि है नहीं यह चल्फा बालमर सीरीज क्या होती है कहीं से किसे में जम करें कहीं से भी सेकंड में जम करें तो से बालमट क्याते है है और यहां पर किसे कर रहे हैं थर्ट से एंगे सब्सक्राइब करने को कैसे कर सकते हैं किस से जम कर रहे हैं तो यहीं तकाज करते हैं यहां से यहां हो रहे है इस एक्षिल क्या होता है हमको यह पता है कि जैसे ड्ल्टा-E क्या होता है सब्सक्राइब क्या होता है तो हम हर एक के लिए ऐसी रिलेशन स्टैब्लिश करेंगे तो इसके लिए क्या रिलेशन हो की लेशन के लिए को बच्छा बताएं न क्या लिखू मैं सब्सक्राइब क्या रिलेशन होता है इसका ड्ल्टा-E क्या हो जाएगा यह हमारी सेटिंड एक्वेशन होगी और हमारी फट्वेशन क्या है एक्वाइनस यह इक्वल टू क्योंकि हमको कुछ ऐसा करना है ताकि यह काम करते हैं हमको ऐसा करना है ताकि यह करना है ताकि आप प्रस होचते है तो हो सकता है ECB दोरों कि और EB कि एक पैसे कर सकते हो बद एक चौटा से प्रसस्ट यह है कि आप मुदनों को एड कड़ो ऑड करोगे तो क्या हो जाएगा यह EV कर जाएगा यह क्या आजाएगा EC-EF है यह एक्वेट कर दो आरेचेस एड़ होगी क्या हुजाएगा है एक्वाइग लेम्डवन चीक्वाइग लेम्डवन संदेगा है नहीं संदेगो है अब यह और यह इकवेट कर दो एक्वेट वतन बरापर होगे लेमडा 3 इस एकोल टू एक्वाइट लेमडा 1 प्लस एक्वाइट लेमडा 2 एक्वेट टू यह है तो और सिंक्रिफाइब कर सकते हो बट यहां सक्ष्च हमें कोशन दिया गया है कि कुछ ट्रांजिशन दिया है और यह अनर्जी लेवल्स है एक्चली गया है वैसे तो हम हाइड्रोजन एक्टम की बात कर रहे हैं बड़ एक्जामनेशन में प्रिवेसर में कैसा कोशन आया होगा था के ठीक है नहीं है बाद ऐसे कोशन भी आ सकते हैं रही बात यह जो ट्रांजिशन वाला वाला हों तो कहीं भी लागू सकताए डेल्टा इसीपल टू अच्छिवा लेंड़ जरूरी नहीं हो हाइड्रोजन एक्टम के लिए हो हाईड्रोजन एक्टम के लिए तो बहुर के पो करता है चाहे कोई भी आटम हो चाहे है यह वाली निकलेगी अब बच्चे क्या करेंगे देखो वेवलेंट निकाल लिए तो एक कांप करो दब्र अब क्या करोंगे आपके दिमागे क्या रहे कारोंगे बता है हरिकका इसे कहते हैं चाहिए काम करते हैं सभी का डेल्टा इक गितना होँटा इनका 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 डेफरेंस कितना हुआ देखो बच्चे क्या है कि कई बार बच्चे क्या करते हैं कि सभी डेटा-E की वेल्यूट कर देते हैं देखो, इसको बना करहंगा ये काम करो हमें क्या करना है हम लेमडा पुट करते हैं बच्च क्या है कि इस के साथ यह जुन में होता है यहाँ है यहां यहां किसमें फॉर्म्ला किसम होता है जूल में लास्ट प्रास में आपको एक फॉर्म्ला बताया था बताव अच्छी जली से क्या था तेल्टा इस इकोल टू नहीं 1.12.375 तो अम एक काम करते हैं लेम्डा की वैली यहां रखते हैं 12.375 x 10 कि पावर माइनस 7 और वेवलेंश यहां कितनी होगे 275 नैनो 10 कि पावर माइनस 9 आए बच्छे 10 कि पावर माइनस 9 ने इसको सिंपलीफाय करते हैं 10 कि पावर माइनस 2 पर आ जाएगा ड्टाइट यह जाएगा सौ उप्पर मल्टिप्लाई हो जाएगा सौ मल्टिप्लाई क्या हो जाएगा 275 या जाएगा तो energy difference कितना आ रहा है 4.5 तो जब energy difference 4.5 electron volt होगा तो यह transition होगा kis case में 4.5 energy difference है बतांना गया b वाले में a में 2 है B में energy difference 4.5 है तो answer क्या होगा B वाले transition में क्या है transition B वाले transition में हमने जब wavelength पुट की तो हमें energy difference मिला इसी case में energy difference 4.5 होगा आपकी case में क्या है ? Nanometer अब देखो meter में अब देखो अब देखो अची मुझे कहा है कि मेरे को यही formula में use करता हूं तो मुझे इसके साब से बता है आप लोग कि और भूभी formula अगर आप देख रहे होगे तो आप देख ले ना बट मैं यही शॉटलट बच्चे को री comment करता आपके तरस से यही वाला पेपर में direct लगा देना अबर दिखाना नहीं दिखाना नहीं यह फरक है बच्चे दिखाने में और लगाने में इसली क्या है अगर हमें maximum और minimum wavelength graduation निकालने हैं तो energy difference और wavelength इक दूसे के inversely related होता है चाहें तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं पर उनकी चले जाके hc by delta e इसका energy difference सबसे ज्यादा होगा इसकी wavelength minimum होगी यहां पर आप देखो सबके energy difference तो सबसादा energy difference आपको 8 electron rule मिलेगा किसका d transition का तो इसका energy difference ज्यादा है energy difference d का क्या है ज्यादा है तो wavelength उसकी क्या होगी सबसे कम होगी इनका relation क्या होता है inverse होता है और सबसे कम energy difference किसका है a का सबसे कम energy difference है energy difference सबसे कम है a का तो wavelength सबसे ज्यादा maximum किसकी होगी देखी कोई doubt अच्छे maximum minimum wavelength में यह question नमारक complete हो गया